देश की जनता को सुबह सुबह खुशखबरी मिल गई है। बता दें कि 1 जुलाई को सुबह सुबह तेल कंपनियों ने महंगाई से थोड़ी राहत दे दी है। तेल कंपनियों ने gas cylinder की कीमत में कटौती कर आम जनता को बड़ी राहत दी है। आज से कॉमर्शियल gas cylinder की कीमत में तीस रुपए की कटौती की गई है। LPG cylinder के दाम में एक जुलाई से बदलाव करते हुए उसे तीस रुपए सस्ता कर दिया गया। हालांकि ध्यान रहे कि ये कटौती 19 किलोग्राम वाले कमर्शियल cylinder के लिए है। एक जुलाई से cylinder के दाम घट गए हैं। हालांकि राहत घरेलू cylinder के बजाय commercial cylinder पर मिला है, यानी इस कटौती का फायदा रेस्टोरेंट ओनर, ढाबा मालिकों को होगा। जो लोग कमर्शियल LPG यूज करते हैं उनके अब से तीस रुपए सस्ता cylinder मिलेंगे। तेल कंपनियों ने घरेलू रसोई gas cylinder के दाम में कोई बदलाव नहीं किया है। इसी के साथ बता दें कि दिल्ली में इन cylinder की कीमत तीस रुपए तो कोलकाता, चेन्नई और मुंबई में इकतीस रुपए कम हो गए। इस कटौती के बाद दिल्ली में commercial cylinder एक हजार छह सौ छिहत्तर रुपए के बजाय एक हजार छह सौ छियालीस रुपए में मिलेगा। तो वहीं कोलकाता में एक हजार सात सौ छप्पन रुपए में, चेन्नई में एक हजार आठ सौ नौ दशमलव पाँच शून्य रुपए में और मुंबई में एक हजार पाँच सौ अंठानवे रुपए में मिलेंगे। इसी तरह से पटना में commercial cylinder एक हजार नौ सौ पंद्रह दशमलव पाँच रुपए, अहमदाबाद में एक हजार छः सौ पैंसठ रुपए में मिलेगा। अगर चौदह किलो वाले घरेलू gas cylinder की बात करें तो दिल्ली में यह आठ सौ तीन रुपए, कोलकाता में आठ सौ उनतीस रुपए, मुंबई में आठ सौ दो रुपए और चेन्नई में आठ सौ अठारह रुपए में मिल रहा है। आम जनता को उम्मीद है कि जल्द ही महंगे घरेलू gas cylinder से थोड़ी राहत मिलेगी। हालांकि जानकारों की माने तो बीते 10 महीनों में घरेलू gas cylinder के दाम में सरकार की ओर से तीन सौ रुपए की कटौती की गई है। ऐसे में घरेलू gas cylinder के दाम में आने वाले दिनों में किसी तरह की कोई बदलाव की उम्मीद कम ही की जा सकती है। घरेलू gas cylinder के दाम में बता दें कि मार्च के बाद से कोई बदलाव देखने को नहीं मिला है। आखिरी बार कीमतें 9 मार्च को बदली थी, जब घरेलू gas cylinder की कीमतों में सौ रुपए की कटौती की गई थी। उससे पहले 30 अगस्त को देश भर में घरेलू gas cylinder के दाम में दो सौ रुपए की गिरावट देखने को मिली थी। बता दें कि बीते 10 महीनों में घरेलू gas cylinder के दाम में सिर्फ दो ही बदलाव देखने को मिला है।